मुलांनो, आता आपण पाहू पुढचा पॅरेग्राफ. बच्चों, अब हम अगले पैराग्राफ की तरफ बढ़ते हैं. अम्मी म्हणाली, या या मुलांनो, बसा. आज ईदचा दिवस. आमच्याकडे आज शिरखुर्मा असतो. सगळ्यांनी पोटभर खा. अम्मी बच्चों से कहती है कि आओ बच्चों, बैठो, आज हमारे यहाँ त्यौहार है, आज ईद का दिन है और आज हमारे यहाँ पर क्या बनता है? शीरखुरमा. तो सब पेट भर कर खाओ. सुरभी म्हणाली, अम्मी, शीरखुर्मा म्हणजे काय? सुरभी पूछती है कि अम्मी, शीरखुर्मा मतलब क्या? शीरखुर्मा क्या होता है? अम्मी म्हणाली, शीरखुर्मा म्हणजे शेवयांची खीर. त्यामध्ये दूध, साखर, मनुके, काजू, खारीक, बदाम इत्यादी पदार्थ असतात. तो माँ उसे समझाती है, उस्मान की अम्मी उसे बताती है कि शीरखुरमा मतलब सेवइयों की खीर. इसमें दूध, शक्कर, मनुक, काजू, बादाम, खारीक वगैरह चीज़ें डाली जाती है. हे सांगता सांगता अम्मीने सर्वांना शीरखुर्मा दिला. मुले आनंदाने खाऊ लागली. ये सब बताते हुए अम्मी ने सब बच्चों को शीरखुरमा दिया और बच्चे खुशी खुशी खाने लगे. जॉन म्हणाला, खरंच अम्मी, शीरखुर्मा खूपच छान झालाय. जॉन ने जैसे ही शीरखुरमा खाया, उसने अम्मी से कहा कि सच में अम्मी, शीरखुरमा बहुत अच्छा बना है. सर्वजण एकत्र, अच्छा, येतो आम्ही. जैसे ही सब बच्चों का शीरखुरमा खाना हुआ, सब एक साथ बोले कि अच्छा, हम चलते हैं. अम्मी म्हणाली, परत या बरं का, पुढच्या ईदला पण या शीरखुर्मा खायला. तो अम्मी बच्चों को कहती है कि अगली ईद पर फिर से आओ शीरखुरमा खाने के लिए.